Hello everyone and welcome to GS fighters. दोस्तों, आज है 1 December2023, साल का अंतिम महीना स्टार्ट हो चुका है और बहुत ही जल्दी एक नया साल आने वाला है। ठीक है, 1 December2023 के लिए जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे Current affairs के और साथ में जो उनका स्टैटिक पोर्शन रहता है उन सभी को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखिए, 10 से 12 मिनट की ये क्लास रहती है हर रोज़ और इसमें जो सभी महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं हमारे Current affairs के लिए उन सभी प्रश्नों को हम इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। ठीक है, वीडियो पसंद आती है आप लाइक कर सकते हो और अगर पीडीएफ चाहिए इस वीडियो की तो नीचे जाइए डिस्क्रिप्शन में, वहां पर टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, उसे ज्वाइन कीजिए और वहां से आप प्रत्येक दिन की Current affairs की जो पीडीएफ है इजीली डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, चलिए पहला प्रश्न है, हाल ही में किस स्थान पर भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2023 का आयोजन किया गया है? आपके ऑप्शंस आपके सामने हैं और हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर 1 है। देखिए, दिल्ली के प्रगति मैदान में भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला का आयोजन किया गया है और ये एक अंतर भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला एक ऐसा मेला है जिसमें भारत यानी स्वदेश में ही विकसित और उत्पादित वस्तुओं को प्रदर्शित किया गया, खासकर जो खादी कपड़ा उद्योग था उसका इसमें बोलबाला रहा है। ठीक है, और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने भी वोकल फॉर लोकल का जो कंसेप्ट है उसको अपनाने की अपील की, यानी जो स्वदेशी चीज़ें हैं उसको अपनाए जाने की इसमें अपील की है। तो बस इतना याद रखिए कि भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2023 का आयोजन नई दिल्ली में हुआ है। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्रथम बार आयोजित खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का शुभंकर क्या है? देखिए, प्रथम बार यानी भारत में पहली बार खेलो इंडिया पैरा गेम्स का आयोजन किया जा रहा है नई दिल्ली में। ठीक है, ध्यान रखेंगे कहां पर, नई दिल्ली में। पैरा स्पोर्ट्स को बेहतर बनाने और बेस्ट पैरा प्लेयर्स की पहचान करने के लिए ये सब किया जा रहा है और ये सब इसका जो शुभंकर है वो है उज्ज्वला। ठीक है, ध्यान रखेंगे उज्ज्वला जो है खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का शुभंकर है। और आपको मैं बता दूं कि लास्ट मंथ चाइना के हांगझाऊ में एशियन पैरा गेम्स हुए थे। चाइना के हांगझाऊ में एशियन पैरा गेम्स हुए थे और जो हमारे पैरा एथलीट्स थे उनके द्वारा अब तक का सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस दिया गया। उसी चीज़ को देखते हुए पैरा स्पोर्ट्स को बेहतर बनाने के लिए हमने भी अपने घर में जो है खेलो इंडिया पैरा गेम्स का आयोजन स्टार्ट कर दिया है। जो चाइना में हांगझोउ में एशियन पैरा गेम्स हुए थे उसमें इंडिया ने टोटल 111 मेडल्स जीते हैं। 111 में 29 जो है गोल्ड है, 31 सिल्वर है और 51 ब्रॉन्ज है। इसको याद रखेंगे आप। ठीक है जी, चलिए तो बस इतना याद रखिए, खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का शुभंकर उज्ज्वला है और इसका आयोजन नई दिल्ली में किया जा रहा है और ध्यान रखेंगे पहली बार हो रहा है। ठीक है, हाल ही में गोवर्धन बायोगैस सम्मेलन का आयोजन आपको बताना है निम्न में से किस स्थान पर किया गया है? नई दिल्ली, लखनऊ, वाराणसी या फिर गाजियाबाद। और हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर वन है, नई दिल्ली में गोवर्धन बायोगैस सम्मेलन का आयोजन किया गया है। देखिए गोबर प्लस धन, गोबर की एक इस पर जो है फुल फॉर्म भी है जिसका मतलब होता है galvanising organic bio agro resources, ठीक है, प्लस धन। तो इस तरीके से गोवर्धन ये एक योजना है केंद्र सरकार की, भारत सरकार की एक योजना है जिसके तहत 500 नए वेस्ट टू वेल्थ प्लांट्स स्थापित किए जाएंगे, साथ में 200 कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट भी स्थापित किए जाएंगे। ठीक है, देखिए गोवर्धन बायोगैस जो सम्मेलन है इसमें फोकस है हमारा अपशिष्ट को धन में परिवर्तित करना, यानी कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट है और सर्कुलर इकोनॉमी को प्रमोट करना, जो हमारा जो वेस्टेज होता है उसके द्वारा गैस का निर्माण करना, और ये सब हेल्प करेगा हमारा 2070 तक का जो नेट जीरो कार्बन इमिशन का हमारा टारगेट है उसको अचीव करने में। ठीक है, ध्यान रखेंगे गोवर्धन बायोगैस सम्मेलन 2023 जो है नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। ठीक, चलिए अगला प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ टी ट्वेंटी में शतक लगाने वाले देश के पहले क्रिकेटर कौन बने हैं? आपके ऑप्शंस ऋतुराज गायकवाड़, मुकेश कुमार, दीपक चाहर या प्रसिद्ध कृष्णा। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर वन। देखिए ऋतुराज गायकवाड़ जो हैं इन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 123 रन बनाए हैं और अभी आपको पता होगा जो है टी ट्वेंटी मैच चल रहे हैं तो तीसरा ही मैच था, हालांकि इंडिया इस मैच को हार गया था। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ऋतुराज गायकवाड़ बने हैं ऐसे प्लेयर जिन्होंने शतक लगाया है। ठीक है, अगला प्रश्न है, हाल ही में जारी आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण की रिपोर्ट के अनुसार शहरी क्षेत्रों में बेरोजगारी दर कितने प्रतिशत हो गई है? देखिए आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण के द्वारा हाल फिलहाल में डेटा जारी किया गया, उसमें बताया गया कि वर्ष 2022 में बेरोजगारी दर इतनी थी शहरों में और 2023 में ये बेरोजगारी दर 6.6% हो गई है, यानी कि कम हुई है। और शहरों में जनसंख्या अनुपात की बात की जाए तो 2022 में 44.5% था, जो कि बढ़कर 46% हो गया है, यानी कि जनसंख्या का अनुपात बढ़ा है शहरों में। तो ध्यान रखेंगे शहरों में बेरोजगारी की दर जो है 6.6 हो गई है। ओके, अगला प्रश्न है, United Nation Human Right Commission का नानसेन पुरस्कार के लिए निम्न में से किसे नामित किया गया है? आपके ऑप्शंस अब्दुल्लाही मीरे, रहमान खातून, जिया दुर्रानी या फातिमा शेख। और हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर वन है, अब्दुल्लाही मीरे को जो है United Nation Human Right Nansen पुरस्कार से सम्मानित किए जाने के लिए नामित किया है। देखिए United Nation Human Right Commission का जो नानसेन पुरस्कार है ये इसकी शुरुआत होती है 1945 में और ये उन व्यक्तियों को या ग्रुप्स को या ऑर्गेनाइजेशंस को दिया जाता है जो शरणार्थियों के साथ-साथ, यानी जो माइग्रेंट्स होते हैं उनके साथ-साथ आंतरिक रूप से विस्थापित लोगों और राज्यों राज्य विहीन लोगों की हेल्प करते हैं, ठीक है। और इनकी बात की जाए तो अब्दुल्लाही मीरे जो हैं एक पत्रकार, सोमालिया के पूर्व शरणार्थी रह चुके हैं, ठीक है। और देखिए अभी फ़िलहाल में जैसी कंडीशन बनी हुई है, आप देखोगे यूक्रेन और रसिया के मध्य, वहाँ पर बहुत से शरणार्थी एक दूसरे की कंट्री में आना जाना कर रहे हैं और दूसरी कंट्रीज़ में भी जा रहे हैं। उसी प्रकार जो है इसराइल और फिलिस्तीन के मध्य शरणार्थियों की जो समस्या है वो बनी हुई है। और अपने यहाँ देखेंगे भारत में तो रोहिंग्या जो मुसलमान हैं, जो बांग्लादेश और म्यांमार से भारत में एंट्री कर चुके हैं, वो उनकी समस्या भी भारत में बनी हुई है। तो इनकी हेल्प करने के लिए जो ऑर्गेनाइजेशन सामने आते हैं, जो व्यक्ति सामने आते हैं, उनके लिए नानसेन पुरस्कार प्रदान किया जाता है, ठीक है। हाल ही में चर्चा में रहे वाइज पुरस्कार का संबंध किससे है? वाइज पुरस्कार, और हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी है, इसका संबंध शिक्षा से है। और ये पुरस्कार जो है प्रदान किया गया है एजुकेट गर्ल्स की संस्थापक हैं सफीना हुसैन, ठीक है, ध्यान रखेंगे सफीना हुसैन को वाइज पुरस्कार प्रदान किया गया है और ये एजुकेशन से रिलेटेड पुरस्कार है। शिक्षा में उत्कृष्ट योगदान के लिए ये अवार्ड दिया जाता है, ठीक है। और ये जो एजुकेट गर्ल्स जो है एक एनजीओ की तरह वर्क करता है, जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ये यूज़ करते हैं और ये पता लगाते हैं कि किस गांव या किस क्षेत्र में लड़कियां जो हैं स्कूल में नहीं जा रही हैं या उनकी संख्या, स्कूल जाने वाली लड़कियों की संख्या बहुत कम है। ये लोग क्या करते हैं फिर ऐसे इलाकों को टारगेट करते हैं, वहाँ घर घर जाकर लड़कियों को शिक्षा लेने के लिए और स्कूल जाने के लिए प्रमोट करते हैं, ठीक है। और गवर्नमेंट भी इनमें इनकी हेल्प करती है। वाइज अवार्ड जो है ये वाला अवार्ड ये 2009 में स्टार्ट हुआ था, ठीक है, कतर फाउंडेशन के द्वारा, ये भी याद रखना, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना की जाएगी? टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना 5 दिसंबर 2023 को उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ के द्वारा सहारनपुर में, सहारनपुर में आईआईटी रुड़की में, ठीक है, आईआईटी रुड़की में वहां पर टेलीकॉम सेंटर फॉर एक्सीलेंस की स्थापना की जाएगी, ओके। और इस सेंटर में क्या होगा कि 5G technology को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के साथ जोड़ा जाएगा, साथ में जो 6G है, अभी 5G चल रहा है, अब 6G जो है उसकी रिसर्च पर इसमें काम किया जाएगा, ठीक है। और इसका जो लक्ष्य है टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर में न्यू टेक्नोलॉजी को डेवलप करना, ताकि उसका जो फायदा है ई लर्निंग में, ई शिक्षा में, एग्रीकल्चर में और सैटेलाइट कम्युनिकेशन में फायदा उठाया जा सके। तो ध्यान रखेंगे टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का जो है स्थापित किया जाएगा ये सहारनपुर में। सहारनपुर ऑप्शन नहीं होता है तो आईआईटी रुड़की मिल जाएगा आपको ऑप्शन, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने यौन उत्पीड़न यानी यौन अपराधों की सुनवाई के लिए फास्ट ट्रैक अदालतों को और कितने वर्षों तक जारी रखने की मंजूरी प्रदान कर दी है इन्होंने। देखिए फास्ट ट्रैक यौन अपराधों की सुनवाई करते हैं ये फिलहाल। एक्चुअली ये एक ऐसी अदालत होती है जो कहीं भी स्थापित की जा सकती है, ठीक है। और जो आपराधिक यौन अपराध जो होते हैं उनसे संबंधित ये सुनवाई करते हैं ताकि जो न्याय है वो जल्दी डिलीवर किया जा सके।
और ये अगले तीन वर्षों के लिए और इनको बढ़ा दिया है इनका कार्यकाल जो है। फास्ट ट्रैक कोर्ट जो है इसकी जो स्थापना होती है यानी इसकी शुरुआत होती है वर्ष 2019 में, यौन अपराधों के मामलों में न्याय दिलाने के लिए समर्पित होते हैं, ठीक है। और निर्भया फंड से इसको फंड मिलता है, ये जो अदालतें होती हैं इनको, ठीक है जी। चलिए, देश का सबसे बड़ा, ध्यान रखना यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है, सबसे बड़ा सर्कुलर रेलवे निम्न में से किस स्थान में बनाया जाएगा? देश का सबसे बड़ा सर्कुलर रेलवे, आपके ऑप्शंस आपके सामने हैं, बेंगलुरु, नोएडा, जबलपुर या अहमदाबाद। और ऑप्शन नंबर वन एकदम सही है, बेंगलुरु में देश का सबसे बड़ा सर्कुलर रेलवे बनाया जाएगा। ऑलमोस्ट दो सौ सतासी यानी 287 किलोमीटर लंबा, सभी इंपॉर्टेंट सिटीज़ को इनके आसपास जो भी इंपॉर्टेंट सिटीज़ हैं जैसे बेंगलुरु के आसपास चेन्नई, मंगलुरु, मैसूर, इन सभी को कनेक्ट किया जाएगा, ठीक है। प्रेजेंट में देखा जाए तो चेन्नई में देश का सबसे बड़ा सर्कुलर रेलवे है जो कि 235 किलोमीटर में फैला हुआ है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए आप लोग, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को अगले कितने वर्षों के लिए जारी रखने की मंजूरी प्रदान कर दी है? प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, ठीक है, और इस योजना को अगले पांच वर्षों तक, अभी हाल फिलहाल में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी साहब ने एक रैली के दौरान ये अनाउंसमेंट किया था कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को अगले पांच वर्षों के लिए और बढ़ाया जाता है। देखिए, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना जो है, अन्न योजना जो है, इसकी शुरुआत होती है 2020 में। आपको पता होगा ये जो टाइम था कोरोना का टाइम था, ठीक है। खाद्य सुरक्षा प्रदान करने के लिए कोविड नाइन्टीन महामारी राहत उपाय के रूप में इसकी शुरुआत की गई थी और इस योजना से ऑलमोस्ट 81.35 करोड़ जो लोग हैं वो फायदा उठा रहे हैं। इसमें क्या होता है कि प्रत्येक व्यक्ति को प्रत्येक माह पाँच केजी जो है खाद्यान्न उपलब्ध कराया जाता है, या गेहूं हो या चावल हो, प्लस इसमें जो है जो दाल वगैरह जो होती है ये वन के जी दालें होती हैं, या तो चने मिल जाएंगे या फिर दालें मिल जाएंगी आपको, ठीक है। तो बस इतना याद रखिए, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की शुरुआत 2020 में होती है, ठीक है, और इसे अब अगले पाँच वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है। देखिए क्वेश्चन तो इतने ही थे और यहाँ पर अब हमने दे रखे हैं कुछ फैक्ट्स और कुछ रिवीजन के लिए पॉइंट्स, ठीक है। जैसे प्रधानमंत्री जनजातीय आदिवासी न्याय महाअभियान को कैबिनेट की मंजूरी प्रदान की गई है। देखिए 15 नवंबर को मनाया गया था जनजातीय दिवस। बिरसा मुंडा साहब की जो बर्थ एनिवर्सरी होती है 15 नवंबर को होती है, उसी दिन जनजातीय आदिवासी दिवस मनाया गया और उसी दिन प्रधानमंत्री साहब ने इस योजना की जो है अनाउंसमेंट किया था और अब इसको केंद्र सरकार ने मंजूरी दे दी है। इसमें क्या होगा, जनजातीय जो समुदाय है उसके लिए कल्याणकारी योजनाएं चालू की जाएंगी।
मैक्स वेस्टप्पन ने जीता है अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब। दुनिया का आठवां अजूबा बना है कंबोडिया का अंकोर वाट मंदिर। बारहवीं सदी में बनाया गया ये जो मंदिर है, ठीक है, कंबोडिया में स्थित है और ये भगवान विष्णु को समर्पित है। प्रेजेंट में हिंदू और बौद्धिज्म दोनों की कलाकृतियों से ये सुसज्जित है, ठीक है। हालांकि खंडर हो चुका है और गिनीज वर्ल्ड बुक में रिकॉर्ड भी है ये, और अब ये आठवां अजूबा बन चुका है। क्रिस्टोफर लक्सन बने हैं न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर और इन्होंने अनाउंसमेंट किया है कि जो पिछली सरकार थी उन्होंने धूम्रपान पर बैन लगा रखा था, अब ये बैन हट जाएगा, ठीक है। चलिए, आईपीएल 2024 के लिए शुभमन गिल होंगे गुजरात टाइटंस के कप्तान। दक्षिण पूर्व एशिया का पहला डार्क स्काई रिजर्व चांगथांग वन्यजीव अभ्यारण्य लद्दाख में स्थापित किया जाएगा। रजत कुमार जैन बने हैं फिनो पेमेंट बैंक के अध्यक्ष। फिल्म फेयर ओटीटी अवार्ड 2023 में बेस्ट सीरीज का खिताब जीता है स्कूप ने, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट प्रश्न है। जोशीमठ आपदा के संबंध में गृह मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में समिति का गठन। आपको पता होगा प्रेजेंट में जोशीमठ जो है एक धस रहा है नीचे की तरफ, यानी वहां पर भूस्खलन की समस्या बहुत ज्यादा बनी हुई है, घर जो है टूट रहे हैं आपस में। तो इस संबंध में अमित शाह जो है हमारे गृह मंत्री साहब, उनकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है, ठीक है जी। चलिए, ये था हमारा Current affairs 1 December का। आपको वीडियो कैसा लगा है, अच्छा लगा है, खराब लगा है, दोनों ही राय अपनी दे सकते हो कमेंट सेक्शन में, ठीक है जी। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, gs fighters आपका अपना चैनल है, ठीक है। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।